हे गाईज वेलकम टू गवर्मेंट जोब्स ग्यान योटूब चैनल गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NCL Admit Card 2024 की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जिहां दोस्तों Northern Callfields Limited NCL ने यहाँ पर Assistant Foreman के 150 खाली पदों को भड़ने के लिए Admit Card Release कर दिये हैं कैसे कब और कहां से आप अपने Admit Card डाउनलोड कर सकते हो इसकी पूरी जानकारे हम आपको Step by Step इस वीडियो में देंगे बस आपको इस वीडियो को Skip के बिना सुरू से लेकर End तक देखना है उसके बाद वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेर कर दें चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर ले तो गाईज बिना कोई वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन बोक्स में हमारी वेबसाइट आएंडी सरकारी नौक्री डोटिन के इस पे इसका लिंक मिल जाएगा जहां पर आपको इस एड्मिट कार्ड के रिगारिंग सभी डिटेल्स परवाइट का दी गई है नौर्थन कॉल्फिट्स लिमिटिड एंचेन ने कुछ दिनों पहले असिस्टेंट फोर्मेन के 150 खाली पदों को भणने के लिए नोटिफिकेशन रिज किया था जहां पर आपका सेलिक्शन कॉम्प्यूटर बेस टेस्ट, डोकिमेंट, वेरिफिकेशन और मेडिकल एक्जामिनेशन के आधार पर होगा देट के अगर बात करें तो एप्लिकेशन फोर्म कैनिरेट से 15 जनवरी दोहजार चोबिस से 5 फरवरी दोहजार चोबिस के बीच में एक्सेप्ट के गए थे अब यहां पर आपका कम्प्यूटर बेस टेस्ट 4 मार्च दोहजार चोबिस को कंडेक्ट होने ही जा रहा है आप अपने एडमिट कार एक्जाम कंड़क्ट होने के 2 या 4 दिन पहले ओफिसल वेबसाइट से डाउनलोड करके एक्जाम में पाटिस्पेट कर सकते हो आपको इस पेज को नीचे स्कोल डाउन करना है इंपोर्टेंट लिंक सेक्षन में आकर NCL एसिस्टेंट 4 में एडमिट कार आपको इस लिंक पर किलिक कर देना है उसके बाद आपके सामने गाईज यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा यहाँ पर NCL का यह ओफिसल पोटल है या फिर गाईज आप डिरेक्ली अपने इंटरफेस ब्राउजर के एड्रेस बार पर टाइप करेंगे nclcl.in उसके बाद आपके सामने Northern Conference Limited की यह ओफिसल वेब्साइट खुल जाएगी यहाँ पर आकर आपको इस वेब्साइट के बोटं में आना है और Recruitment के इस लिंक पर किलिक कर देना है उसके बाद आपके सामने Recruitment का सेक्शन उपन हो जाएगा यहाँ पर Recruitment के सेक्शन में आपको आपके Assistant Foreman के Admit Card के लिए लिए लिंक एक्तिव कर जाएगा जैसे ही आप उस link पर click करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर NCL का यह official portal open हो जाएगा यहाँ पर गाईज आपको आपके admit card का link active कर जाएगा या फिर यहीं पर ही आपको आपके admit card का link active कर जाएगा admit card के link पर जैसे ही आप click करेंगे तो उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से एंटरफेस कुलेगा यहाँ पर आपको अपनी user id और password एंटर करके यह capture code एंटर करके login कर लेना है और फिर अपने dashboard में से आपको अपना admit card डाउनलोड कर लेना है आपका admit card डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरह से सो होगा इसमें आपको सभी details provide का दी जाएगी जैसे कि क्या आपका reporting time है कब से कब तक आपका exam conduct होगा किस date को आपका exam किस city में conduct होगा सभी general instructions और details आपके exam related आपको आपके admit card में provide का दी जाएगे आपको सभी details carefully read out करनी है उसके बाद आपको अपने admit card का एक hard copy print out ले लेना है और उसके साथ आपको exam में participate करना है गाईजा आपको अपने admit card के hard copy print out के साथ साथ या अपने साथ एक valid photo पैचान पत्री भी लेकर जाना होगा जैसे कि कोई आपका आधार card, pen card या फिर driving license इन दो document के साथ आपको exam में participate करना है बिना इनके examiner आपको exam में बैटने के लिए allow नहीं करेगा तो दोस्तों ऐसे आप अपना NGL Assistant for men 150 post के लिए admit card download कर सकते हो आपको हमारी website के इसी page पर ये exam rate and admit card notice PDF का link भी दिया गया है जैसे ही आप इस link पर click करेंगे तो आपके सामने ये PDF open हो जाएगी यहाँ से आप check out कर सकते हो NGL की भरती 2024 का जो advertisement सा 150 post के लिए उसका exam यहाँ पर अब 4.3.2024 को conduct होने जा रहा है आप अपने admit card exam conduct होने के 2 या 4 दिन पहले official website से download कर सकते हो इस steps हमने आपको बताती हैं जिनको follow करते हुए आप अपने admit card download कर सकते हो तो दोस्तो ऐसे आप अपने NGL Assistant for Man 150 post के लिए admit card download कर सकते हो आज किस वीडियो में बस इतना ही I hope वीडियो आपके पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like को और share करें चैनल पर नए हो तो इसे subscribe कर ले Thanks for watching